मदमहेश्वर घाटी के बुरवा गांव से लगभग 20 किलोमीटर की दूरी पर सोन पर्वत की तलहटी में सुरमई मखमली बुग्यालों के मध्य विराजमान विसुणी ताल का निर्माण लक्ष्मी के आग्रह पर स्वयं विष्णु भगवान ने किया था। भगवान विष्णु द्वारा ताल का निर्माण करने से ये ताल विष्णु ताल के नाम से जाना जाता है। बरसात व शरद ऋतु में विसुणी ताल के चारों तरफ अनेक प्रजाति के फूल खिल जाते हैं। विसुणी ताल का जल प्रयोग करने से चर्म रोग की समस्या से छुटकारा मिल जाता है। विसुणी ताल के निकट भेड़ पालक लंबा प्रवास करते हैं। विसुणी ताल के निकट भेड़ पालकों के आराध्य देव क्षेत्रपाल का मंदिर भी है। आपको बता दें कि क्षेत्रपाल के मंदिर में भेड़ पालकों द्वारा नित्य पूजा अर्चना की जाती है। भेड़ पालकों के दाती त्योहार के पावन अवसर पर क्षेत्रपाल मंदिर में विशेष पूजा अर्चना का विधान है।
ये ले लेंगे ऊपर। अभी नहीं।
क्षेत्रपाल मंदिर के कपाट भी अन्य तीर्थ स्थलों की तर्ज पर खोलने व बंद होने की परंपरा युगों पूर्व की है।